नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है, Madhya Pradesh national health mission द्वारा 3800 पोस्ट पे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई थी और अभी हाल ही में अपडेट आप सभी लोग को यहाँ पे दिया गया वेबसाइट पे कि आप सभी लोग चेक कर सकते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन का आउटकम यहाँ पे क्या है, क्या आपके डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के प्रोसेस को वेरीफाइड किया गया है या फिर देखिए आपके डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन के प्रोसेस को Reject यहाँ पे कर दिया गया। तो ये जानकारी आप लोग ने यहाँ पे चेक कर ली। दोस्तों आज का ये जो अपडेट है, जो इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको यहाँ पे मिलने वाली है, टोटल यहाँ पे कितनी वैकेंसीज शुरुआत में यहाँ पे निकाली गई थी और कितने कैंडिडेट्स को इस लिस्ट में यहाँ पे शामिल किया गया, कहने वाली बात है कितने कैंडिडेट्स ने अभी डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराया, तो ये जानकारी मैं आपको यहाँ पे दूंगा। टोटल यहाँ पे कितने कैंडिडेट्स थे जिन्होंने सक्सेसफुली अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराया, दोनों को मैं आपको यहाँ पे माइनस करके बताऊंगा कितनी सीट्स यहाँ पे अवेलेबल बचती है जिनको वेटिंग के थ्रू यहाँ पे भरा जाएगा। और दोस्तों देखिए इसमें काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे ऐसे भी थे जिन लोगों को यहाँ पे Reject का स्टेटस यहाँ पे दिया गया। तो टोटल यहाँ पे कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे ऐसे हैं जिनको यहाँ पे Reject का स्टेटस यहाँ पे दिया गया और डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन की जो प्रोसेस है Reject यहाँ पे कर दिया गया। तो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। और ये सीट्स भी दोस्तों यहाँ पे देखिए बचेंगी, जो यहाँ पे कैंडिडेट यहाँ पर Reject हुए हैं तो ये सीट्स भी यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी जिनको यहाँ पे वेटिंग के थ्रू यहाँ पे भरा जाएगा। तो पूरी जानकारी प्रूफ के साथ मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। काफ़ी समय से कैंडिडेट्स जो है कमेंट बॉक्स में यहाँ पे सवाल पूछ रहे थे कि वेटिंग वाले कैंडिडेट्स का यहाँ पे क्या होगा, तो एक एक्सपेक्टेड जानकारी इस वीडियो में यहाँ पे कवर कर लेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे समय व्यर्थ नहीं करते हैं और जो लिस्ट आपको यहाँ पे दी जा रही है इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन का आउटकम आपको यहाँ पे दिया गया था। और ये जो डॉक्यूमेंट का जो वेरिफिकेशन है M P N H M C H O की पोस्ट के लिए आप लोगों ने 3 फरवरी से 6 फरवरी के बीच आप लोगों ने अपने अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करा लिया। अब सबसे पहले दोस्तों आप सभी लोग को आखिरी के कैंडिडेट की ओर आपको यहाँ पे ले चलता हूँ। इस लिस्ट में कितने कैंडिडेट्स को शामिल यहाँ पे किया गया जिन लोगों ने अपने अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन यहाँ पे कराया है, तो उसको मैं थोड़ा नीचे की तरफ यहाँ पे बढ़ा देता हूँ और आखिरी के कैंडिडेट की ओर आप सभी लोगों को यहाँ पे ले चलता हूँ। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे 2319 यहाँ पे टोटल यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जिन लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कराया। सभी तरीके के हैं इसमें कैंडिडेट्स, काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे सक्सेसफुल यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपका यहाँ पे वेरीफाइड है, काफ़ी लोग का यहाँ पे अवेटेड है, काफ़ी लोगों का यहाँ पे रिजेक्टेड है, काफ़ी लोगों का यहाँ पे Absent भी यहाँ पे रहेगा।
अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, मैं आपको यहाँ पे पूरी जानकारी आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। टोटल यहाँ पे देखिए कितनी वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई थी। तो दोस्तों भर्ती विज्ञापन में नोटिफिकेशन में आपको यहाँ पे बताया गया था कि 3800 टोटल यहाँ पे वैकेंसीज़ हैं। इस पे आप लोगों ने यहाँ पे एग्ज़ाम दिया था 6 दिसंबर 2020 को। और दोस्तों देखिए, जैसा कि मैंने अभी हाल ही में आपको बताया कि 2319 यहाँ पे कैंडिडेट यहाँ पे ऐसे हैं जिन लोगों ने अपना डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन आप लोगों ने कराया। तो 2319 कैंडिडेट को इनमें से यहाँ पे मैं माइनस कर देता हूँ और आपको यहाँ पे बता देता हूँ कितने कैंडिडेट यहाँ पे बचते हैं। तो देखिए चौदह सौ इक्यासी कैंडिडेट जो हैं ये सीट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं और इन सीट्स को यहाँ पे वेटिंग के थ्रू यहाँ पे भरा जाएगा। WAITING LIST यहाँ पे निकाली जाएगी। इतने कैंडिडेट्स को यहाँ पे WAITING LIST में यहाँ पे शामिल कर लिया जाएगा। और जैसे कि दोस्तों देखिए, आप सभी लोग को मालूम है काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे रिजेक्टेड थे और जब आप सब लोग यहाँ पे देखेंगे कि इस लिस्ट में कितने रिजेक्टेड कैंडिडेट्स को यहाँ पे शामिल किया गया है, तो रिजेक्टेड जो कुल मिला के यहाँ पे जो तादाद है कैंडिडेट्स की 348 यहाँ पे रहेगी। तो ये सीट्स भी दोस्तों यहाँ पे देखिए बचती हैं और ये सीट्स यहाँ पे फाइनली इसमें यहाँ पे ऐड हो जाएंगी 348। तो इन दोनों को यहाँ पे मैं ऐड करूँगा तो आप सब लोग यहाँ पे पाएंगे कि अठारह सौ उनतीस सीट अभी भी यहाँ पे अवेलेबल हैं, इनको यहाँ पे वेटिंग से यहाँ पे भरा जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए और भी सीट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं क्योंकि इसमें काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे Absent वाले भी थे, तो मैंने यहाँ पे सारे कैंडिडेट्स जितने भी Absent थे सबको मैंने यहाँ पे ऐड किया। तो आप सब लोग यहाँ पे पाएंगे कि 46 कैंडिडेट यहाँ पे ऐसे हैं जिन लोगों को यहाँ पे Absent का स्टेटस यहाँ पे दिया गया। तो ये सीट्स भी यहाँ पे देखिए खाली बच जाती हैं, इनको भी वेटिंग से यहाँ पे भरा जाएगा। तो अठारह सौ उनतीस में से 46 सीट्स और मैं इसको यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, तो बिल्कुल आप सब लोग यहाँ पे देख सकते हैं अठारह सौ पिचहत्तर कैंडिडेट्स यहाँ पे देखिए भरे जाएंगे WAITING LIST से। इतनी सीट्स जो है अभी भी यहाँ पे खाली बचेंगी और इन सीट्स को WAITING LIST से यहाँ पे भर दिया जाएगा। और वेटिंग का अपडेट आने में अभी यहाँ पे समय लगेगा क्योंकि देखिए अभी हाल ही में जो अभी लिस्ट ये जो निकाली गई है इनके अभी ऑफर लेटर यहाँ पे जारी किए जाएंगे, ऑफर लेटर जारी होंगे, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए ज्वाइनिंग करेंगे। ज्वाइनिंग करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डेटा यहाँ पे प्राप्त किया जाएगा कि कितने कैंडिडेट्स ने अपनी अपनी ज्वाइनिंग यहाँ पे कर ली। सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे देखिए ज्वाइनिंग यहाँ पे नहीं करते हैं क्योंकि देखिए काफ़ी कारण यहाँ पे रहते हैं कि दूर का सेंटर मिला है। काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे ऐसे बोलते हैं कि ऑलरेडी यहाँ पे हम लोग यहाँ पे वर्क कर रहे हैं, ऑलरेडी यहाँ पे जॉब कर रहे हैं। तो काफ़ी ऐसे यहाँ पे रीजंस रहते हैं जिनकी वजह से यहाँ पे कैंडिडेट्स, अ, सीट्स यहाँ पे छोड़ देते हैं और कुछ सीट्स और यहाँ पे बच जाएंगी। तो ऐसा यहाँ पे हिसाब नहीं है, करीब करीब 1900 सीट यहाँ पे ऐसी रहेंगी जिनको यहाँ पे बाद में वेटिंग के थ्रू यहाँ पे भरा जाएगा। और वेटिंग के थ्रू जितनी भी सीट्स यहाँ पे जो भरी जाएंगी और इसमें सभी कैटेगरीज के कैंडिडेट रहेंगे, जनरल के भी रहेंगे, शेड्यूल कास्ट के भी रहेंगे, शेड्यूल ट्राइब के भी रहेंगे, ओबीसी के भी यहाँ पे रहेंगे और सभी कैटेगरीज के यहाँ पे कैंडिडेट यहाँ पे शामिल WAITING LIST में यहाँ पे शामिल कर लिए जाएंगे। और वेटिंग का अपडेट आने में कितना समय लगता है ये कोई भी जानकारी आपको यहाँ पे नहीं दे सकता। और अभी जो है ये लिस्ट यहाँ पे क्लियर होगी और इनके यहाँ पे ऑफर लेटर अभी यहाँ पे जारी होंगे, फिर उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि WAITING LIST यहाँ पे कब निकालते हैं। तो पूरी जानकारी दोस्तों मैंने यहाँ पे कवर की है। करीब करीब इतने सीट्स का यहाँ पे आंकड़ा निकल के यहाँ पे आ रहा है, इन सीट्स को यहाँ पे वेटिंग के थ्रू यहाँ पे भरा जाएगा और ये एक एक्सपेक्टेड जानकारी थी। और ये सारा जो है प्रूफ आप सब लोग यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं, अपने आप लोग यहाँ पे अपने हिसाब से आप लोग यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। पूरी जानकारी जो है एक्यूरेट मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे कराई है और उम्मीद करता हूँ सेशन आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और लाइक करें इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। जितनी भी कैंडिडेट्स आपके यहाँ पे WAITING LIST का यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं और यहाँ पे सी एच ओ की भर्ती से यहाँ पे जुड़े हुए हैं, मध्य प्रदेश शासन सी एच ओ की भर्ती, तो आप सभी लोगों को क्या करना है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में यहाँ पे शेयर कर देना है। इस वीडियो को शेयर जरूर करें, सभी लोगों को बता दें कुछ इस तरीके से इतनी सीट्स अभी भी यहाँ पे वैकेंट यहाँ पे बसती हैं। आप सभी लोग को यहाँ पे जानकारी शेयर कर देनी है, वीडियो को शेयर कर देना है। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग पूछ सकते हैं। और चैनल का व्हाट्सएप नंबर ऑलरेडी आपको यहाँ पे मालूम है, एक बार मैं आपको यहाँ पे फिर से बता देता हूँ, seven four one double five four three six five nine ये हमारे चैनल का व्हाट्सएप नंबर है। व्हाट्सएप के माध्यम से आप लोग कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, व्हाट्सएप मैसेज आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं, आपको यहाँ पे रिस्पांस आपको मिल जाएगा। सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे जो भी अपडेट आएगा मैं आपको यहाँ पे वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। इस तरीके से इन्फॉर्मेशन कोई भी यूट्यूब चैनल यहाँ पे कवर नहीं कर रहा है, आगे भी जानकारी आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक कर लें। मध्य प्रदेश एनएचएम द्वारा सी एच ओ की हर एक अपडेट की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.